तोते के अंडे एक समय की बात है तोते का एक बड़ा सजुन पीपल के पेड़ पर रहता था मगर वे सब तोते बहुत उधास रहते थे क्यूकि पास के गाउं का एक शिकारी अकसरा कर उनके छोटे छोटे अंडों को चुराकर ले जाता था शहर में जाकर उन्हीं अंडों से जब बच्चे निकलते उन्हें वह बेच देता एक दिन एक तोते ने कहा मेरा इस पेड़ पर रहने का दिल नहीं करता है वह शिकारी जब चाहे आकर हमारे अंडों को चुराकर ले जाता है हाँ दोस अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमारा वन्ष खत्रे में है हाँ दोस तुम ठीक कहते हो अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमारा वन्ष एक दिन समाप्त हो जाएगा और हम सब अकेले हो जाएंगे तब ही अचानक शिकारी के जोर से चिल्लाने की आवाज आई बचाओ, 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 कोई तो मेरी जान बचाओ अरे ये तो उसी शिकारी की आवाज है लगता है ये फिर से अंडो को चुराने आ रहा है मगर ये बचाओ, बचाओ क्यों कह रहा है आखिर क्या हो सकता है? आखिर क्या बात है? नहीं नहीं, लगता है ये किसी मुसीबत में है, हमें इसकी मदद करनी चाहिए, मैं इस शिकारी की कोई मदद नहीं करूँगा, हमारे दुखों का कारण यही तो है मिठू तोता, जो दिल का बहुत अच्छा था, उसे शिकारी पर बहुत दया आई, मिठू तोते ने कहा, मैं उसकी मदद जरूर करूँगा, मिठू तोते को छोड़ कर, कोई भी शिकारी की मदद करने के लिए नहीं गया मिठू तोता, जब शिकारी की मदद करने पहुँचा, तो उसने देखा, शिकारी दर्ट से तड़प रहा है, और उसके पैर पर साप के दादों के निशान है लगता है शिकारी को साप निकाटा है, मुझे इंकी जान बचानी होगी मिठू तोता तुरंट वैजी के पास गया, और उन्हें लेकर शिकारी के पास आया वैजी ने तुरंट सारा जहन निकाल दिया धन्यावाद वैजी, आज आपने मेरी जान बचा ली धन्यावाद मेरा नहीं, मिठू तोते का करो, जिसने समय रहते मुझे बुला लिया शिकारी मिठू तोते से अपने किये हुए कामों की माफी मांगता है और कहता है कि अब वह कभी उनके अंडों को नहीं पकड़ेगा एक बुद्धी मेंडक, जंगल के किनारे एक तालाब था वहाँ बहुत छोटे बड़ी मचलिया और मेंडक रहते थे तालाब में दो बड़ी चतुर मचलिया थी एक था सोना, दूसरी था रानी सभी जलजीव अपनी समस्या लेकर उनहीं के पास आते थे एक दिन जंगल किनारे तालाब में मचलिया पकड़ने के इरादे से कुछ मच्छुआरे आए एक निगा तम ठीक कहते हो, यहां बहुत मचलिया है लेकिन इने पकड़ने के लिए हमें एक बड़े जाल की जरूरत है पहले हम अपना बड़ा जाल ले आते हैं जिससे सभी मचलिया एक ही बार में हमारे जार में भज जाएंगी, हाँ हाँ, तुम ठीक कहते हो, चलो जालने कर आते हैं उनकी बाते वहीं बैठे तालाब के मेंडक्ते अच्छी दरह से सुन ली थी, वह नहीं चाता था कि सभी मचलियों को ये मचुवारे मार दें, इसलिए वह ये खबर लेकर सोना और नानी मचली को बताने के लिए गया मचली मचली सुनो मैं अभी देखकर आ रहा हूँ, मचुवारे मचुवारे आकर तुम्हें अभी पकड़ लेंगे, कुछी देर में वो आते ही होंगे, अपना बड़ा जाल लेकर तुम बहुत डर पोख हो, डरने की कोई जरूरत नहीं, इस तालाब में कोई नहीं आएगा तुम हमें और बाकी मासू मचलीयों को दरा नहीं सकते, समझी मेंड़क मेरे होते हुए तालाब की किसी मचली को कुछ नहीं होगा, रानी मचली नहीं कहा, मुझे लगता है तुमने कुछ गलत सुना होगा, हम तो हमेशा सतर्क रहते हैं, हमारे रहते किसी मचली को कोई कहता है, मैं मानता हूँ, आप दोनों बहुत बुद्धि मान हैं, मगर मैं भी एक छोटी सी बुद्धी का स्वामी हूँ और मुझे अपने कानों पर भी पूरा भरोसा है, मैं अभी अपने परिवार के साथ यह तालाब छोड़कर जा रहा हूँ, मेंड़क अपने परिवा तालाज में डाल दिया सभी मचलियों को सोना और रानी मचली के घमंड के कारण अपनी जान देनी पड़ी और समझतारी के कारण मेंडक और उसका परिवार सुरक्षित हो गए